हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I am sure कि आप लोग जब बहुत ही अमेजिंग होंगे। सो गाइस, ग्रेडिंग सिस्टम एक, अगर आप वेब डेवलपर बनना चाहते हैं या वेबसाइट डिजाइनर बनना चाहते हैं तो आपके लिए ग्रेडिंग सिस्टम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है, because कोई भी वेबसाइट है उसको रेस्पॉन्सिव बनाना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है आज की डेट में स्पेशली। तो ऐसे में जो है आपका ये ग्रेडिंग सिस्टम आपको बिना ज्यादा मेहनत किए किस तरह से रेस्पॉन्सिव बनाने में हेल्प करेगा। तो चलिए आज यही पूरा मैं आपको practical gridding system bootstrap का सिखाने वाला हूं। तो इसके लिए आपको वीडियो को एंड तक जरूर देखना है। गाइस, मेरा नाम है मंजीत सिंह और आप देख रहे हैं हमारा अपना channel which is digital Manjeet.
चलिए गाइस, हम आगे कंप्यूटर स्क्रीन पे और एज you can see ये एक एग्जांपल ले रहे हैं हम ग्रेडिंग सिस्टम का, so that you can understand what is gridding system. और ये ग्रेडिंग सिस्टम हम bootstrap के साथ में कर ले रहे हैं। तो you can see यहाँ से मैंने bootstrap के जो एक जो पूरा लेआउट है वो मैंने लिया है और ये हमने उसके द्वारा क्रिएट करा है। और ऐसा ही अब ये कर क्या रहा है, ग्रेडिंग सिस्टम बेसिकली क्या करता है आपका यहाँ पे रेस्पॉन्सिव, हर वेबसाइट जो है वो एस ई ओ के अकॉर्डिंग रेस्पॉन्सिवनेस उसके अंदर होनी चाहिए, तो रेस्पॉन्सिव करता है ये। तो चलिए रेस्पॉन्सिव कैसे होता है, तो you can see यहां से मैं अभी ड्रैग कर रहा हूं और इसका साइज जो है धीरे धीरे छोटा कर रहा हूं। तो जैसे जैसे साइज छोटा कर रहा हूं you can see यहाँ पे ग्रिड जो है वो चेंज होते जा रहे हैं, उसका साइज जो है रीसाइज होते जा रहा है और धीरे धीरे और नीचे लेके जाता हूं और छोटा स्क्रीन साइज करता हूं। तो you can see यहां पर जो है वो आपका ऊपर वाला एक पूरा हंड्रेड परसेंट स्क्रीन पे आ गया, बट दो जो ग्रिड है वो फिफ्टी फिफ्टी स्क्रीन को वो शेयर कर रहे हैं, राइट। और अगर हम नीचे जाएंगे तो you can see ये एग्जैक्टली ऐसे ही करते जाएंगे और जैसे मैं वापस इनको बड़ा करता हूं तो देख सकते हैं वापस जो है ये अरेंज हो गए हैं, राइट। तो ये सिस्टम जो है वो बेसिकली कैसे काम कर रहा है ये Grid System, इसको जो है हम क्रिएट करके देखेंगे। तो you can see अभी जो क्रिएटेड है वो इसके अंदर यहाँ पे है। तो मैं क्या करता हूं, यहां पर एक और क्रिएट करता हूं आपके लिए। तो यहां पर हम एक और कंटेनर लेते हैं। तो पहला डिव हम क्रिएट करते हैं जिसमें हम लिखते हैं class container, right. Class container जो है, not wrapper, container हम यहां से ले लेते हैं। और उसके बाद में सो बेसिकली कंटेनर करता क्या है, कंटेनर क्या है ये आप देखते हैं, यहां से ये साइज बचा हुआ है, यहां से ये साइज स्पेस बचा हुआ है। ये जो एक सेंटर में जो है पूरे कंटेंट को अलाइन करता है। तो यहां पर हम कंटेनर करने के बाद अगर मैं यहां पे डिव क्रिएट करता हूं और मैं यहां पे तीन डिव क्रिएट कर देता हूं, राइट, और ये मैंने एक और डिव क्रिएट करा, तीन डिव मैंने क्रिएट कर दिया। अभी अगर हम यहां पे देखेंगे तो you can see कुछ भी हमें दिखाई नहीं देगा। तो चलिए अभी मैं इसके अंदर कुछ लिख देता हूं टेस्ट टेस्ट करके। तो यहां पर भी मैं लिख देता हूं टेस्ट और थर्ड वाले में भी मैं लिख देता हूं test, so that you can understand कि ग्रिड जो है वो विजिबल है। तो you can see यहाँ पे ग्रिड विजिबल है और ग्रिड कुछ इस तरीके से हमारे बने हैं। तो अभी जो है इनको थोड़ा सा और अच्छे से आपको दिखाने के लिए मैं यहाँ पे स्टाइल ऐड करता हूं और मैं यहाँ पे लिख देता हूं बॉर्डर और बॉर्डर के अंदर हम यहाँ पे ऐड करेंगे let's say solid और वन पिक्सल का जो है हम यहाँ पे बॉर्डर डिफाइन करते हैं। और ये करके अगर मैं दिखाऊं तो you can see ये पूरा हंड्रेड परसेंट आपका जो है ये ग्रिड बन रहा है। तो इसी को अगर मैं यहां से कॉपी करता हूं और दूसरों में भी पेस्ट करता हूं, जो आपके सेकेंड डिव बनाया और थर्ड डिव बनाया, तो इसमें भी अगर आप देखेंगे तो you can see ये कुछ इस तरीके से आया है। अब इस तरीके से आए तो इसको हमने इस स्ट्रक्चर के अंदर ऐड करना है। सो कैसे करेंगे, तो मैं पहले क्या करता हूं, यहाँ पे जो कंटेनर है इसमें एक स्टाइल लगा के मार्जिन टॉप जो है थोड़ा सा नीचे स्पेस देने के लिए मार्जिन टॉप पैंतालीस पिक्सल कर देता हूं और यहां पर you can see इस तरह से दिखे रहा हमें। तो ये जो है अभी इनको कैसे एग्जैक्टली वैसे बनाना है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, ये जो हमने आ, आपका जो डिव है उसके अंदर जो हमने स्टाइल शीट लगाई है इसको रिमूव कर देते हैं और हम यहाँ पे बूटस्ट्रैप का ही जो क्लास है वो डिफाइन करेंगे क्लास के अंदर। तो पहला तो मैं यहाँ पे क्या करता हूं दिखा देता हूं। अगर मैं यहाँ पे करता हूं कॉल डैश एल जी, है ना, लार्ज स्क्रीन जो है उसके ऊपर में बेसिकली हमारा ये जो पूरा स्पेस होता है वो वन से लेके ट्वेल्व तक का पूरा डिवाइड किया है ग्रिडिंग सिस्टम के अंदर। तो बारह कॉलम जो है इसके अंदर डिवाइन हम डिफाइन कर सकते हैं। तो मैं अगर यहाँ पे ट्वेल्व करता हूं तो ट्वेल्व करने के बाद में you can see मैंने करा, लेकिन कोई भी चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलेंगे। एक बार मैं यहाँ पे अगेन स्टाइल में जाके बॉर्डर फिर वापस से डिफाइन करके दिखा दूं कि इसके अंदर कोई चेंजेस नहीं आए हैं। तो यहाँ पे हम कर देते हैं border solid and one pixel फिर से कर देता हूं यहाँ पे, सो that कि ये दिखे आपको। तो you can see यहाँ पे मैंने ट्वेल्व करा तो ये इस तरह से आया, लेकिन अगर मैं इसको ट्वेल्व की जगह पे सिक्स कर देता हूं तो कैसे आता है, तो you can see यहाँ पे फिफ्टी परसेंट आया। अगर मैं इसको एट कर देता हूं तो you can see इस तरीके से आया। अगर मैं इसको टेन कर देता हूं तो you can see ये थोड़ा और बढ़ गया। तो ये जो ग्रेडिंग सिस्टम है ये बूटस्ट्रैप के अंदर बहुत ही इजी है मेंटेन करना, ठीक है। तो अब मैं क्या चाहता हूं, यहां पे जब लार्ज स्क्रीन पे हो तो ये आपका सिक्स पिक्सल पे हो, मतलब फिफ्टी परसेंट पे हो, तो you can see यहां पे फिफ्टी परसेंट में एग्जैक्टली आ गया, ठीक है। अब जो बाकी हैं उनके अंदर भी हम इसी तरीके से क्लास डिफाइन करेंगे, क्लास, और मैं यहां पे कर देता हूं कॉल, यानी कि कॉलम। जब लार्ज स्क्रीन पे हो तो ये क्या करें, थ्री कॉलम्स को जो है आपका यूज करें। और इसी तरीके से हम यहाँ पे क्लास लिखते हैं col dash L G, large screen पे थ्री को यूज करें। तो यहां पर भी मैं एक आपका Grid System, सॉरी इसका जो बॉर्डर है वो डिफाइन करके दिखा देता हूं, सो that कि हमें विजिबिलिटी आ जाए कि कैसा क्या दिख रहा है। तो you can see यहां पर ये नीचे नीचे आ रहा है। अब नीचे नीचे आ रहा है, लेकिन हमें तो चाहिए कुछ ऐसा, तो ये ऐसा क्यों नहीं हो रहा है? तो उसके पीछे हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो डिव है हमारे जो हमने क्रिएट करे तीन टेस्ट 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 वाले, इनको एक ओवरऑल इनको कवर करना पड़ेगा एक और डिव के अंदर, जिसको हम क्लास डिफाइन करेंगे रो में। यानी कि हम इनको डिफाइन करना चाहते हैं कि ये जो हम डिफाइन कर रहे हैं इतने, ये सभी इसी के अंदर आएंगे, तो ये आपके रो में आएंगे, मतलब एक ही लाइन के अंदर जो है हमें इनको डिफाइन करना है। तो अब अगर मैंने यहाँ पे देखा हूं तो you can see ये आपके एग्जैक्टली बन गए। अब ये बन गए हैं तो अब देखते हैं कि ये एग्जैक्टली वैसे काम करते हैं कि नहीं करते। तो मैं क्या करता हूं, यहां से इसको छोटा करना स्टार्ट करता हूं। अभी तक तो ये बिल्कुल बराबर चल रहा है, ये बराबर चल रहा है, you can see ये बराबर गया। अब जैसे ही यहां पे आया तो you can see यहां पे ऊपर वाला हंड्रेड परसेंट ठीक है, बट नीचे वाले भी हंड्रेड परसेंट हो गए, राइट, नीचे वाले भी हंड्रेड परसेंट हो गए, जबकि यहां पे हमने जो है वो दो दो होने चाहिए। तो ये काम कैसे करता है, तो चलो इसको अचीव करने के लिए बहुत ही सिंपल सा टास्क हमने करना है। So what I do is, पहले तो मैं इसमें कुछ बैकग्राउंड कलर वगैरह डिफाइन कर देता हूं। मैंने यहाँ पे सी एस एस पहले से डिफाइन करके रखी है, तो क्लास के अंदर यहाँ पे डेमो एग्जाम्पल करके मैंने यहाँ पे बना के रखा स्टाइल शीट, तो मैं वो यहाँ पे ऐड कर देता हूं और उसके बाद में हम आगे देखते हैं। तो ये जो स्टाइल हमने बॉर्डर का दिया, अब इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है क्योंकि हमने यहाँ पे ऑलरेडी जो सी एस एस के जरिए मैंने डिफाइन करके रखा बैकग्राउंड कलर वगैरह, वो हम यहाँ पे लगा चुके हैं। और अब ये टेस्ट को भी हम यहाँ से हटा देते हैं दैट इस तरीके से, और let's see, तो you can see ये हमारे जो ग्रिड है वो इस तरीके से अब दिख रहे हैं। अब हमने क्या करना है, अचीव करना है कि जब ये छोटे स्क्रीन पे आए तो यहां पे दो में ये नीचे वाले जो दो कॉलम है वो आपके यहां पर फिफ्टी फिफ्टी करके शेयर होने चाहिए। तो इसको अचीव करने के लिए so what I do is, मैं यहां से भी इसका एक मार्जिन हटा देता हूं ताकि ये बराबर हमें दिखाई दे, और यहां पे मैं स्टाइल में डाल देता हूं स्टाइल, और यहां पे कर देते हैं ये। तो you can see यहां पर जो है कुछ इस तरह का हमें लेआउट चाहिए है यहां पर भी। तो उसको करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें यहां पे लेना है column dash small, small margin पे आ जाए, यहाँ पे उसकी जो स्क्रीन साइज है वो स्मॉल में आ जाए, तो उसमें आपका ये जो पहला वाला क्या है स्मॉल के अंदर ट्वेल्व पे चला जाए, यानी कि हंड्रेड परसेंट पूरे ट्वेल्व कॉलम को इस्तेमाल करे। लेकिन जो नीचे वाले दो कॉलम हैं ये क्या करें, ये जब स्मॉल स्क्रीन पे आए तो ये आपके सिक्स कॉलम्स का इस्तेमाल करे, और उससे नीचे वाला जो है वो भी आपका यहां पर, सॉरी इसको अंदर क्रिएट करना है, कॉलम जब स्मॉल पे आए तो ये भी आपके सिक्स कॉलम्स को इस्तेमाल करे। तो चलिए अभी जो है एक बार रिफ्रेश करते हैं तो you can see exactly वैसा ही हो गया जैसा ऊपर वाला डिफाइन किया गया है। अब मैं अगर इसको बड़ा करता हूं तो you can see exactly वैसे ही ये भी एक्ट कर रहा है जैसे ऊपर वाला एक्ट कर रहा था। तो वैसे ही अब मैं जब इसको छोटी स्क्रीन पे करूंगा तो you can see exactly यहां पर जो है ये नीचे। तो इसीलिए कभी भी आप लोग जो वेबसाइट बनाएंगे तो मेक श्योर करें कि आप ग्रिडिंग सिस्टम का इस्तेमाल करें, सो that कि आपकी जो वेबसाइट है विदाउट एनी एडिशनल जो आपके सी एस एस वगैरह, आप आसानी से आप उसको क्या कर सकें, रेस्पॉन्सिव के अंदर क्रिएट कर सकें। सो गाइज I hope कि आपको जो है ये पसंद आया। अगर आप इस तरह से पूरा वेब डेवलपमेंट का फुल स्टैक का जो है कोर्स एनरोल करना चाहते हैं तो आप हमारी official website T G M acad dot com पे आ सकते हैं। वहां से हमारा बूटस्ट्रैप जो आपका प्रोग्राम है उसके अंदर एनरोल कर सकते हैं, जिसमें मैं आपको पूरा बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक जो है पूरा फुल स्टैक वेब डेवलपर जो है उसका पूरा कंटेंट आपको मिलने वाला है। तो चलिए मैं मिलता हूं आपको फिर एक और नए टॉपिक के साथ। Till then stay safe, good bye.